Good morning students. Today we are going to read chapter 3 Gopal and the Hilsa Fish. Before you read, have you ever read a comic book? क्या आपने कभी हास्य कहानियों की किताब पढ़ी है? A comic book contains stories. एक कॉमिक बुक में क्या है? स्टोरियाँ होती है टोल्ड मेनली थ्रू पिक्चर जिसमें क्या है? कहानी तस्वीरों के माध्यम से मुख्यतया बताई जाती है। Gopal and the Hilsa fish. It was the season for hilsa fish. यह हिल्सा मछली का मौसम था। Fisherman could think of nothing but hilsa fish. मछुआरे सिवाय हिल्सा मछली के कुछ नहीं सोच सकते थे या सोच पा रहे थे। Fishmongers sold nothing but hilsa fish. जो मछली विक्रेता थे, फ़िश मंगर्स क्या होता है? मछली बेचने वाले। मछली बेचने वाले सिवाय हिल्सा फ़िश के कुछ नहीं बेचते थे। Come buy, the price of hilsa is down today. आओ खरीदो, आज हिल्सा के दाम गिर गए हैं। अब यहाँ पे क्या है? मछली बेचने वाला क्या है? यहाँ आने जाने वालों को बुला रहा है कि आओ आओ और हिल्सा मछली खरीद लो। Householders could talk of nothing but hilsa fish. जो ग्रामीण थे या जो घरेलू व्यक्ति थे वो सिवाय हिल्सा मछली के कुछ बातें नहीं करते थे। How much did you pay for that hilsa? यहाँ पे क्या है, ये लेडी पूछ रही है कि उस हिल्सा के तुमने कितने दाम दिए, मतलब कितने पैसे में तुमने ये खरीदी। You wouldn't believe it if I told you. तुम्हें विश्वास नहीं होगा यदि मैं तुम्हें बताऊँ, क्योंकि क्या है, हिल्सा मछली के जो है दाम जो है गिर चुके हैं, यह इस औरत को कह रहा है। And in the palace too the courtiers could discuss nothing but hilsa fish. और महल में भी, पैलेस क्या होता है, महल, राजमहल, महल में भी दरबारी जो है हिल्सा मछली के बारे में ही चर्चा करते थे। Your majesty Maharaj, you should have seen the huge hilsa I caught. महाराज आपको देखना चाहिए था मैंने कितनी बड़ी हिल्सा मछली पकड़ी। और ऐसा कहते कहते क्या है वो रुक गया, क्योंकि तीन डॉट यहाँ पे है तो उसकी बात पूरी नहीं हुई थी।
स्टॉप it, यहाँ पे राजा बोलता है बस करो। Are you a courtier a fisherman, तुम दरबारी हो या मछुआरे? गुस्से में है राजा, हिल्सा मछली से शायद उब चुका है, बोर हो चुका है। The courtier fell silent with downcast eyes, और जो दरबारी था वो क्या है, नजरें झुकाए चुप हो गया। The king felt guilty, राजा को गलती का एहसास हुआ। I am sorry, अब राजा कह रहा है I am sorry, I lost my temper, मुझे खेद है, मुझे गुस्सा आ गया। It is the season for hilsa fish and no one, यह हिल्सा का मौसम है और कोई भी, अब अपनी बात क्या है, कहते कहते वो रुक गया है। अब आगे थ्री डॉट है, मतलब वो बात अभी पूरी कर रहा है। Not even Gopal can stop anyone from talking about hilsa fish, यहाँ तक कि Gopal भी किसी को हिल्सा मछली के बारे में बात करने से नहीं रोक सकता है। Not even for five minutes, केवल पाँच मिनट तक भी बात करने से नहीं रोक सकता है। ओ I think I could your majesty, अरे मेरे विचार से मैं रोक सकता हूँ महाराज। यहाँ पे ये Gopal शायद कह रहा है। Then let me see you buy a huge hilsa, तब तुम एक बड़ी हिल्सा खरीदो। And bring it to the palace, और इसे महल में लाओ। Without anyone asking you a word about it, परंतु किसी को भी उसके बारे में पूछने का मौका दिए बिना। I accept, मैं स्वीकार करता हूँ। The challenge, चुनौती, मैं चुनौती स्वीकार करता हूँ। Your majesty महाराज। यहाँ पे Gopal क्या है, चैलेंज ले लेता है, एक्सेप्ट कर लेता है। ए फ्यू डेज लेटर, कुछ दिनों बाद, why is your face half shaven, आपने आधी दाढ़ी क्यों बनाई हुई है? I am dressing up to buy a fish. अब यहाँ पे जवाब देता है Gopal कि मैं मछली खरीदने के लिए तैयार हो रहा हूँ। What's the matter with you, क्या बात है? Why are you smearing yourself with ash, आप खुद को राख क्यों लपेट रहे हैं? ऐश क्या होता है? राख, स्मीयर मीन्स लपेटना। I told you I am dressing up to buy a hilsa fish, मैंने तुम्हें बताया है मैं हिल्सा मछली खरीदने की तैयारी कर रहा हूँ। लिसन टू मी प्लीज, कृपया मुझे सुनो। You can't possibly go out in those disgraceful rags. अब क्या है, वाइफ जो है चिल्लाती है कि सुनो, कृपया तुम इन भद्दे कपड़ों में बाहर नहीं जा सकते हो। What are you up to, आप क्या करने जा रहे हैं। How many times must I tell you women, मैंने तुम्हें कितनी बार बताया है औरत। I am out to buy a huge hilsa fish, मैं बड़ी हिल्सा मछली खरीदने जा रहा हूँ। It's happen to him, क्या हो गया है उसे। He is gone mad, वह पागल हो गया है। पत्नी सोचती है। Gopal brought the hilsa fish and started walking towards the palace. Gopal जो है हिल्सा मछली ले आया और महल की तरफ चलना शुरू किया। मदर लुक, माँ देखो, एट that man, उस आदमी की तरफ। इजंट ही कॉमिकल, क्या वह रहस्यमयी नहीं लग रहा, हास्यास्पद नहीं लग रहा। Gopal की तरफ ये बच्चा क्या है देख के अपनी माँ को कह रहा है। He must be a mad man, वह अवश्य ही एक पागल होगा। हश, चुप। I think he is a mystic, मेरे विचार से वह रहस्यमयी है। When Gopal reached the court, जब Gopal दरबार में पहुंचा, what do you want, तुम्हें क्या चाहिए। I want to see the king, मैं राजा से मिलना चाहता हूँ। अब यहाँ पे क्या है, Gopal कह रहा है मैं राजा से मिलना चाहता हूँ। You can't see the king, तुम राजा से नहीं मिल सकते। गेट अवे विद you, यहाँ से भागो या यहाँ से चले जाओ। Gopal began to dance and sing loudly, Gopal ने नाचना और ऊंची आवाज में गाना शुरू कर दिया। क्यों कर दिया? ताकि अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए। इनसाइड the palace, महल के अंदर, the man is crazy, आदमी पागल है। अब आवाजें आ रही हैं महल में से ही। Throw him out at once, तुरंत उसे बाहर निकालो, बाहर फेंको। I want to see the king, let me in, मैं राजा से मिलना चाहता हूँ, मुझे अंदर आने दो। यहाँ पे बाहर से आवाजें आ रही हैं राजा के कानों में, ये सुन रहा है राजा। Bring that man to me at once, तुरंत उस आदमी को मेरे पास लाओ। राजा अब आदेश देता है, ऑर्डर देता है। यस your majesty, हाँ महाराज। Gopal was brought before the king, Gopal को राजा के सामने लाया गया। It's Gopal, यह Gopal है। लोग आए हुए हैं, वो कह रहे हैं the man has lost his mind, आदमी का दिमाग खराब हो गया है। I think it's one of his crazy jokes, मेरे विचार से यह इसका कोई मजाक है।
All right Gopal, out with it. ठीक है Gopal, अब बताओ, why are you dressed up in this ridiculous fashion? तुमने इतने अजीबो गरीब तरह के कपड़े क्यों पहने हुए हैं? Your majesty, Maharaj, you seem to have forgotten something. महाराज, लगता है आप कुछ भूल गए हैं। फॉरगॉटन समथिंग, भूल गया कुछ? Strangely enough, no one seems to be interested in Hilsa fish today. अजीब बात है, लगता है आज किसी की हिल्सा मछली में रुचि नहीं है। From the market to the palace, बाजार से लेकर महल तक, एंड इन द कोर्ट, और दरबार में, not a soul has spoken a word about Hilsa fish. बाजार से लेकर महल तक और दरबार में किसी एक ने भी हिल्सा मछली के बारे में एक शब्द नहीं बोला है। Only then did the king remember the challenge he had thrown to Gopal. केवल तभी राजा को याद आया जो उसने Gopal को चुनौती दी थी वह। हा हा, राजा हंसता है। वेल Gopal, बढ़िया Gopal, कंग्रेचुलेशंस, बधाइयाँ। You have achieved the impossible once again. तुमने एक बार फिर असंभव को संभव कर दिया। तो स्टूडेंट्स, ये था आपका चैप्टर थर्ड, it's complete. Thanks.